जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में आपको साठ क्वेश्चन जो पूरे ऑल टू ऑल मैथ से लेकर आया हूँ। ये यह यदि यदि आप इसे देखते हैं तो आपको बहुत लाभदायक होगा और अच्छा भी लगेगा। फिर बहुविकल्प प्रश्नों में से विकल्प को चुने, सही विकल्प को चुने, मतलब कि साठ क्वेश्चन है इसमें पचास करना है, लेकिन सौ में आपको पचास मारना है। तो यहाँ पर अब आपके लिए मैं साठ क्वेश्चन लेकर आया हूँ। जैसे कि पहला है टेन नब्बे डिग्री माइनस ए, तो एक डायरेक्ट सूत्र है कॉट ए, इसका राइट आंसर है कॉट ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जो है दो, निम्नलिखित में कौन सा कॉस कॉसेक थीटा के बराबर रहता है? वन बटा साइन थीटा, इसका सूत्र सूत्र है, ये ओनली सूत्र कह रहे हैं अभी। निम्न में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? कहता है निम्नलिखित में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। याद रखिएगा एक बात, जीरो से जीरो से कम और जीरो से कम और एक से ज़्यादा जो घटना का प्रायिकता हो ही नहीं सकता। देखिए ये एक से बढ़ गया है इसलिए घटना का प्रायिकता नहीं होगा, फिर ये घटना का प्रायिकता होगा, फिर ये ये होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, लेकिन ये नहीं होगा क्योंकि ये एक से क्या हो गया है, बड़ा है और जो है एक से बड़ा है। यदि जीरो से कम रहता तो पर भी नहीं होता, जैसे कि माइनस में रहता तो प्रायिकता नहीं होता। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। क्वेश्चन नंबर चार कह रहे हैं कि यदि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात इतना है, कहता है दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा। याद रखिए एक बात, चौंसठ है चौंसठ और इक्कीस लिख लीजिएगा, ग्यारह एक सौ अस्सी और इस पर रूट दे दीजिएगा। क्या क्या ये तो आप जानते हैं इसलिए ना, नहीं ऐसा बात नहीं है। जब भुजा क्षेत्रफल दिया रहे भुजा पूछ दे तो इस पर रूट चढ़ता है, ये बात याद रखिएगा। यदि क्षेत्रफल पूछ दे और भुजा दे दिया, भुजा का अनुपात दिया रहे और क्षेत्रफल का पूछ दे तो दोनों पर वर्ग कर दीजिएगा, वही आपका आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा आठ आठ चौंसठ ग्यारह ग्यारह के साथ, मतलब क्या इसका जो राइट आंसर होगा आठ और ग्यारह, आठ अनुपात ग्यारह ये होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, यदि बहुपद इतना इतना का के शून्य का अल्फा हो, अल्फा बीटा हो तो अल्फा गुना बीटा क्या होगा, सी बाई ए। सी इसमें कितना है तो आप बोलेगा सी दस, बी और जो है सात और ए है बराबर वन है, तो आपका सी बाई ए होता है अल्फा गुना बीटा बटा सी बाई, तो सी बाई दस बटा सात होना चाहिए। C by A, C by A, A होना चाहिए, मतलब इसमें तो सी बाई ए, ये सॉरी यहाँ पे देखिए सी बाई ए, सी मान हो गया दस और ए हो गया एक, तो दस ना होगा। तो विद्यार्थी यहाँ भी दिक्कत कर देते कि यहाँ पर है नहीं, लेकिन भगा देखो नीचे में कुछ नहीं तो एक रहता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर छः, पाई का मान हम बताए थे त्रिकोणमिति में पाई का मान 180 डिग्री होता है। यदि 180 में तीन से डिवाइड करेंगे तो हो गया साठ, साठ जब हो गया तो कॉस साठ का मान कितना हो जाता है, तो कॉस साठ का मान होता है एक बटा दो। आपका राइट आंसर होगा ये एक बटा दो। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात। हो सकता है मेरा एक प्रयास आपको अच्छा डिवीज़न और अच्छा सफलता दिला दे, इसलिए मैं एक प्रयास ज़रूर करूंगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात में। क्वेश्चन नंबर सात करें, बहुपद इतना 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 के घात होगा, घात होगा क्या सबसे मतलब घात माने इसमें सबसे अधिक घात कितना है तीन, तो इसका राइट आंसर होगा तीन। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, किसी बाह्य बिंदु से एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखा खींची जाती है? तो अनंत, किसी सॉरी किसी बाह्य बिंदु, बाह्य बिंदु से वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखा खींची जाती है? तो इसका दो, दो होगा, ओनली दो रेखा स्पर्श रेखा खींची जाती है, इसका राइट आंसर होगा दो। ओनली बाह्य बिंदु से एक बिंदु से दो रेखा खींचा जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में कौन सा बहुपद नहीं है? कह दिया है कि क्वेश्चन में कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है, तो बहुपद नहीं है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है बी, बहुपद नहीं है, क्योंकि इसमें जो है चर का जो अधिकतम बहुपद सॉरी हाँ इसका यही आंसर होगा, बहुपद नहीं है, क्योंकि इसमें जो है आ, इसका जो है ये ये रूट में चला गया है, ठीक है, इसीलिए ये बहुपद नहीं होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जो है आठ एक नौ, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहे हैं, क्वेश्चन नौ नहीं सॉरी क्वेश्चन दस, क्वेश्चन नंबर दस कर रहे हैं, संचय बारंबारता का वक्र कहलाती है। तो संचय बारंबारता का वक्र सॉरी वक्र कहलाती है तोरण, आयत, चित्र, दंड, दंड आलेख, बारंबारता, बहुभुज, इसका राइट आंसर होगा ए, तोरण। अब देखते हैं त्रिज्या आर, आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त की परिमिति होता है, आर त्रिज्या वाला अर्ध परिमिति। अब देखिए त्रिज्या अर्ध परिमिति, परिमिति बराबर तो हो जाता है आपका टू पाई आर, वृत्त की टू पाई आर होता है, परिमिति इसका क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, है कि नहीं? तो इसका क्या होना चाहिए, आधा होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा, इसका सूत्र जो है डबल हो जाता है कि मतलब इसका सूत्र में देखिएगा तो टू पाई आर बटे टू होना चाहिए, लेकिन इसका अर्धवृत्त की परिमिति बराबर होता है pi r plus two r, इस तरह से होता है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, ए बी सी एक न्यून कोण है और ए बी बराबर इतना है, ए सी बराबर इतना है, बी सी बराबर इतना है, तो बी कोण क्या होगा? तो बी कोण जो होगा आपका जो होगा मतलब कि समकोण होगा, क्योंकि समकोण देखिए कर्ण दो भुजा का योग कीजिएगा तो कर्ण के बराबर होगा, जैसे कि इस छाप दिए इस तरह छापे तो कहता है ए बी ये हो गया छः रूट तीन, अब आपका ए सी, ए सी हो गया बारह और यदि और ई हो गया छः, ये आधार, आधार को और इसको वर्ग कीजिए, बारह का वर्ग के बराबर पुर जाएगा, तो समझ जाना ये हमारा सही है और सही है, फिक्स है, ये होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहे हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह के एक पासे को उछालने पर तीन से बड़ी संख्या, तो तीन से बड़ी संख्या एक पासे पर कितना रहता है, छः गो रहता है, छः अंक रहता है, तो तीन से बड़ा, तो तीन से बड़ा चार पाँच छः, तीन गो आ गया, तो तीन बट्टा छः होना चाहिए, तीन बट्टा कितना छः, तो तीन बटा छः होना चाहिए, तीन गो है तो छः, तीन एकान तीन आ तीन दूनी छः, एक बटा दो, तो इसका राइट आंसर होगा ये। आते हैं क्वेश्चन आ गया, हम आपको इस तरह वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा लेकिन अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा जो सभी क्वेश्चन का निचोड़ दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह करें दो क्रम क्रमिक संग सम संख्याओं का मौस एच सी एफ होगा। मौस का कहते हैं कौन फैक्टर ही कहते हैं। तो कौन संख्या का है? सम संख्या। तो सम संख्या दो हुआ, चार हुआ, छः हुआ। अब दोनों का मौस लेंगे तो इसका किसी भी मौस लीजिए, किसी को भी सम संख्या लगातार को दो एबे करेगा, लेकिन यही कहा जाता है अभाज्य सम संख्या, तब इसका दो नहीं आता, इसका एक आता। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। प्रथम दस सम प्राकृतिक संख्या का माध्य क्या होगा? तो दस सम प्राकृतिक संख्या का माध्य क्या होगा? तो दस को सम संख्या सम ना, तो सम संख्या तो दो चार छः आठ इस तरह से सबटा जोड़ लीजिए और पूरे जितना होगा उसमें दस से भागा, दस से भागा दे दीजिए। तो इसका जो राइट आंसर निकल कर आएगा, आएगा कितना आपको ग्यारह। आप एक बार देखिए, इतना ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, आप जो है बना लीजिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर, जब इस टाइप का क्वेश्चन रहे तो समझ जाएगा कि इस टाइप का क्वेश्चन का आंसर एक ही होता है, कट जाएगा, एक होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहे हैं कि ए कोण ए बी सी में कोण ए न्यून कोण है तथा बी पूरक है, तो ए और बी एक दूसरे का क्या है, पूरक है। जब दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है उसे हम पूरक कोण कहते हैं। तो ये दोनों का कोण का हो गया आपका कितना, एक सौ अस्सी, मतलब कि नब्बे डिग्री हो गया, पूरक हो गया। और तीनों कोण का योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो कोण ए कोण बी और कोण सी जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। और जबकि ये नब्बे दिया है तो एक सौ अस्सी में से जब नब्बे घटेगा तो आपका होगा नब्बे, तो सी हो गया नब्बे, तो कॉस नब्बे डिग्री बराबर आपका जो है राइट आंसर निकल कर आएगा, वो आएगा आपका बी जीरो, कॉस नब्बे डिग्री बराबर जीरो होता है, यही आपका आंसर होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो है तो इसका विवेचक क्या होगा? तो विवेचक को डी से सूचित करते हैं और डी बराबर होता है B square minus four A C, तो आपका राइट आंसर होगा B square minus four A C कहाँ है, यहाँ पे ये होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या कर रहे हैं, ये ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहे हैं कि देखिए यहाँ से यहाँ तक ए ए ए पी यहाँ दो दिया है, इसके बाद यहाँ पे देखिए बी और पी, बी पी मानना क्या, ये ये दिया हुआ है। इसके बाद देखिए पी क्यू, पी क्यू कहाँ पे है, तीन, ये दिया हुआ है। अब मांग दिया है ये, क्या करी करिएगा तो कुछ नहीं कीजिएगा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना हो गया आपका, छः दो आठ ना, आठ, ठीक है। तो यह इसका सूत्र होता है बी सी बराबर होता है ए बी, ए बी और गुने P Q, P Q, A B, A B गुने पी क्यू और बट्टा हो जाता है ए पी, ए पी। अब ए पी तो आप बैठा दीजिए, आंसर हो जाएगा आपका। तो इसका आंसर होगा, देखिए कैसे नहीं होगा, छः छः और इतना कितना आठ, आठ और गुने कितना हो जाएगा तीन, अब बट्टे कितना हो जाएगा दो, तो दो चौके हो गया आठ और चार तिया बारह, तो इसका राइट आंसर होगा ये। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस।
क्वेश्चन नंबर बीस कह रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर आपका बीस कह रहे हैं कि किसी घन का किनारा एवं उनके विकर्ण की लंबाई का अनुपात है। तो घन के किनारा और क्या चीज़, विकर्ण की अनुपात क्या होगा? तो इसका ऑप्शन ए है रूट तीन अनुपात एक और इसका है रूट तीन रूट तीन अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि किसी घन का किनारा एवं उसके विकर्ण की लंबाई का अनुपात क्या होगा? तो इसका देखिए, ए रूट तीन अनुपात एक, बी एक अनुपात दो, सी रूट तीन अनुपात दो, और डी इनमें डी एक अनुपात रूट तीन। इसका राइट आंसर होगा एक अनुपात रूट तीन, ये सूत्र पर जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन, बिंदु इतना इतना मूल बिंदु से दूरी कितना होगा? मूल बिंदु से दोनों के स्क्वायर कर दिया, जोड़ दीजिए, पच्चीस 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 हो गया, अब बारह बारह चौवालीस पच्चीस से उनहत्तर एक सौ उनहत्तर हो गया, और इसका हो जाएगा तेरह, तेरह एक सौ उनहत्तर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, बिंदु इतना इतना के मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य के बिंदु, तो दोनों का एक्स वन और एक्स टू जोड़ेंगे तो हो गया चार दो छः, तो तीन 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 चार दो हो गया कितना, चार और दो छः, चार दो हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, क्वेश्चन नंबर बाईस में कुछ नहीं, इसका सूत्र है X one plus X two बट्टे टू और Y one plus Y two बट्टे टू, इसका सूत्र हो जाता है। देखिए एक्स वन और एक्स टू को जुड़िएगा तो माइनस साइज जुटेगा तो घट जाएगा तो दो एक हो जाएगा, इसका एक हो जाएगा, इसका राइट आंसर है। अब देखिए तेईस का, तेईस का एक नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये हो जाएगा साइन, ये हो जाएगा आपका, ये कॉसेक का हो जाए सेक, ये हो जाएगा कॉस, तो कॉस और सेक गुण एक होता है तो इसका राइट आंसर होगा एक। नहीं समझे, एक बार दिमाग लगाइए समझ आइएगा। अब देखिए टाइम बहुत है, आप लोग वीडियो देखते नहीं पूरा, इसीलिए हमें बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है, काहे कि आप देखिएगा अच्छा से तब होगा। अब क्वेश्चन नंबर चौबीस, इसका सूत्र क्या होता है? तो आप बोलिएगा कॉसेक स्क्वायर, इसका हो जाता है कितना, तो सेक स्क्वायर। तो इसका जो है फिर से उल्टाइएगा ना, एक बार करके इसके बाद फिर से उल्टाइएगा तो इसका जो है आंसर निकल के आएगा, वो आएगा कॉट। एक बार करके देखिएगा, बहुत अच्छा रहेगा, कॉट होगा। पच्चीस का देखिए, निम्न में कौन सी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या जिसमें अपना से भाग लगे लेकिन दूसरा से न लगे, तो यही होगा। छब्बीस देखते हैं, एक छः मीटर ऊंचे खंभे की छाया वृक्ष पर इतना मीटर की लंबी सूर्य का उन्नयन कोण होगा, तो उन्नयन कोण क्या होगा, तो उन्नयन कोण जो है आपका हो जाएगा रूट तीन बटा इतना, तो छः मीटर ऊंचे खंभा, तो खंभा मान के लिए ये छः मीटर ऊंचा है। इसके बाद खंभा की छाया, छाया कहता है जब ये तभी बुझ जाएगा ये आधार देला है। अब मांग क्या रहा है, सूर्य का उन्नयन कोण, सूर्य का उन्नयन कोण मांग रहा है तो लंब बटा आधार देला है, लंब बटा आधार टेन में होता है लंब बटा आधार, इसमें जो है परिमेयकरण करना पड़ेगा और छः बटा दो रूट तीन हो जाएगा, दो से तीन कट गया, अब तीन जाएगा ऊपर, फिर तीन से तीन क्या रूट तीन, इसका जो है राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है साठ, साठ के, क्योंकि एक बड़ा रूट तीन होता है, यही आपका आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का रहा है कि एक चौदह सेंटीमीटर ऊंचे के बेलन के वक्र का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल इतना है, इसका आयतन निकाल। जब यह वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है जो दिया उसका सूत्र, इसका सूत्र लगाइए, आर निकल जाएगा आपको। और जब आर निकल जाएगा तो आप आयतन निकाल लीजिएगा, तो आयतन जो इसका होगा, इसका आयतन होना चाहिए दो सौ छियानवे।
कितना होना चाहिए? तो इसका आयतन जब निकालिएगा आपको तो जो है इसका राइट आंसर होगा, निकाल के दिखा देते हैं, तो आप बोलिएगा कि हम देख देख के सर ये आंसर बताते हैं। देखिए आर स्क्वायर निकल जाएगा तो होगा, इसीलिए नहीं निकालते कि क्योंकि जो है टाइम लग जाता है। R two R plus R H ऐसे कुछ सूत्र होता है। अब इस सूत्र लगाइएगा, फिर एक बार जो है आर निकल जाएगा, आर निकल जाएगा तो फिर आप किसका सूत्र लगाइएगा, तो मांग रहे हैं पृष्ठ का इतना है तो आयतन निकालते बेलन का आयतन बराबर होता है आर स्क्वायर एच, इस पर दे दीजिएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा। इसका राइट आंसर निकल गया तीन सौ छियानवे, यही आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, एक बेलन और शंकु, एक शंकु के आधार समान है, बेलन और शंकु का समान आधार है, यदि उनकी ऊंचाई भी समान हो तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। शंकु और बेलन, शंकु और बेलन का सब चीज़ सेम सेम है, इसका आयतन है मतलब कि शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई स्क्वायर एच और एक और इसका होता है pi square R square H से पाई स्क्वायर एच कट गया। अब पहले ये देखिए कि आयतनों का अनुपात बेलन और शंकु के समान, बेलन के शंकु का आयतन तो ये उलट जाएगा, तो उलट जब जाएगा तो इसका आंसर जो निकल के आएगा वो हो जाएगा आपका डी, क्योंकि एक बट्टा तीन होगा पाई आर स्क्वायर एच पाई स्क्वायर एच उलटेगा तो यही जब उल्टेगा तो तीन ऊपर एक नीचा, तो इसका राइट आंसर होगा। इस सूत्र पर था कुछ नहीं था। वाई अक्ष कहता है वाई बराबर जीरो है तो आलेख कैसी सरल रेखा होगी, सरल रेखा होगी कैसी होगी, तो एक्स अक्ष के समांतर। अब देखिए ये दो रेखा है, अब ये वाई बराबर जीरो है तो इसको रेखा जब खींचिएगा तो ये किसके समांतर होगा, किसके समांतर होगा, तो वाई सॉरी एक्स वाई है तो एक्स के समांतर, और एक्स रहेगा तो वाई एक्स के समांतर। अब ये था क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तीस सॉरी तीस, तीस क्वेश्चन अभी और बाकी है, इसमें वीडियो में बने रहे, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन लेकर आए हैं। दो पासों को एक साथ फेंका जाता है तो दोनों पासों पर अंक पाँच आने की क्या प्रायिकता होगा। अब दोनों पासा पर अंक पाँच जो आएगा उसका क्या प्रायिकता है कि अंक क्या आएगा, पाँच ही आएगा। तो देखिए एक के बार दोनों पासा पर, अब दो गो पासा फेंकेगा तो छत्तीस गो संभव परिणाम आता है और दोनों पर पाँच आने का प्रायिकता, तो पाँच एक के बार आएगा, दोनों को फेंकेंगे एक के बार आएगा, इसलिए एक बट्टा छत्तीस अनुकूल परिणाम बट्टे संभव परिणाम, ऐसे तरह से होता है इसका सूत्र। आते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आपको इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहे हैं कि छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त की कुल परिमिति क्या होगा। तो छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाली है आ उसका अर्धवृत्त का, तो अर्धवृत्त का परिमिति पूछ रहा है, तो अर्धवृत्त का परिमिति बराबर जो होता है, अब इसका सूत्र हो जाता है pi R plus two R, ये हो जाता है, और ये तो हो जाता है। इसके बाद दिया क्या है छः सेंटीमीटर त्रिज्या, तो त्रिज्या हो गया आपका कितना सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, तो छः सेंटीमीटर हो गया तो त्रिज्या, तो दोनों के त्रिज्या पर कितना रखेंगे, छः छः रखेंगे, तो छः में आ जाएगा कॉमन, तो आपका हो जाएगा छः पाई प्लस आर, तो इसमें है कितना में, तो बी में, इसका राइट आंसर होगा बी। अब देखते हैं क्वेश्चन बत्तीस, बत्तीस का आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतः वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। कहता है कि कितना कह दिया आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अंतःवृत्त का क्या कह रहा है, वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा। तो इसका जो है राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एक सौ अट्ठाईस होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, two x plus three y बराबर पाँच का आलेख होगा, कैसन होगा इसका आलेख? इसका आलेख जो होगा सरल होगा, सीधी रेखा में होगा। वाई का मान रख दीजिए, इसके बाद एक्स की जगह पे एक रखिए और जो है अपने आप वाई का मान निकल जाएगा। इस तरह से आप बना लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, दो रैखिक समीकरण के आलेख प्रतिच्छेद रेखाएं है तब रैखिक युग्म होगा। आलेख कोई हल नहीं, एक हल नहीं, तो इसमें बहुत अच्छा से वीडियो बनाए हैं, एक बार देख लीजिए तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पर दो रैखिक समीकरण के आलेख प्रतिच्छेद एक दूसरे को काटेगा तो केवल एक हल होता है, एक हल, केवल एक हल होगा। यदि संपाती रहेगा तो अनगिनत होगा, यदि असमांतर रहेगा तो कोई हल नहीं होगा। पैंतीस में पी का, पी का मान जिसके लिए बहुपद इतना इतना का जो है ये होगा पूर्णतः एक्स और दो से विभाज्य हो। तो इसमें जो कुछ नहीं करना है, वही जो सूत्र आता है पहले इसमें भाग देना पड़ेगा क्योंकि त्रिघातीय है। भाग देने के बाद आपका जो है पी का मान जो है और B square four A C पर निकल जाएगा। तो आपका जो है इसका आंसर जो होगा, आंसर होगा डी सोलह। अब आते हैं अगला क्वेश्चन सत्रह, सॉरी पैंतीस का जो है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस। क्वेश्चन नंबर छत्तीस कह रहे हैं कि जो है ए, तीन माइनस रूट तीन है, कौन संख्या है? स्वाभाविक है अपर में अपर में संख्या होगा ही, इसमें कोई डॉट वाला बात नहीं। यदि कोई इस तरह से रहे और रूट में पूछ दे, ये सिद्ध करने के लिए भी सवाल पूछते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस, दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी संख्या हो सकती है? परिमेय, दो परिमेय संख्या के बीच रहेगा तो समझ जाइए अनंत परिमेय संख्या होगा, अनगिनत दशमलव लीजिएगा, इतना होता है कि गिनती नहीं कीजिएगा आप। अब देखिए अड़तीस में समांतर श्रेणी छः तेरह बीस और दो सौ सोलह का मध्य, सॉरी मध्य पद है, मध्य माने बिचला पद मांग रहे हैं, तो इतना समांतर श्रेणी दे दिया, इसका मध्य पद मांग रहे हैं तो कितना होगा इसका मध्य पद जो होगा, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है। जैसे कि इतना दिया है तो इसमें सूत्र लगेगा कि अंतिम का पद दे दिया है तो कौन सा पद मध्य पद होगा ना, तो ये, ये टी एन पर सूत्र लगाइएगा ना तो आपको निकल जाएगा। ऐसा हम इसका आंसर बता देते हैं सी, एक बार करके देखिए बहुत अच्छा रहेगा। उनचालीस देखिए समांतर श्रेणी इतना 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 का एनवा पद क्या होगा, एनवा पद क्या होगा, तो एन का यहाँ पर टी एन का सूत्र लगेगा, एन का लगेगा तो एनवा पद मांगे दिया है तो जैसे है वैसे रख दीजिएगा, आंसर आपका निकल के आ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। आप एक बार देख लीजिए करके टी एन पर सूत्र पे ही लगेगा ये, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहे हैं आपसे, क्वेश्चन नंबर चालीस आपका सूत्र पूछ दिया है, क्वेश्चन सूत्र पूछ दिया है कि इतना द्विघात समीकरण दिया है तो एक समान क्या होगा, तो एक समान मूल निकालिए, minus b plus minus root under b root under b square minus four A C बट्टे टू ए, तो माइनस बी इसमें है ना, तो इसका राइट आंसर सी। इकतालीस देखिए, वह अक्ष पर वह बिंदु जिसकी बिंदु इतना इतना आ, से दूरी पाँच है तो निम्नलिखित में से कौन है, तो कहता है इतना पर वह बिंदु जिसकी बिंदु इतना से दूरी इतना है तो वह कौन है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो होगा बी, इसका दूरी यह होगा क्योंकि एक जो है इतना दूरी है और वह अक्ष पर वह बिंदु, तो वह अक्ष पर तो पहला एक्स का मान जीरो होगा और वह अक्ष पर दूरी नापेंगे तो पाँच का दूरी क्या होगा, यहाँ से जब जाएंगे तो जीरो से लेकर ना पाँच तक जाएंगे एक्स का, तो पहले आ, क्या लेते हैं, तो पहले लेते हैं जीरो का मान, क्योंकि एक्स मान लेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसका इस तरह से ये होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस। क्वेश्चन नंबर बयालीस कुछ नहीं है, इसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है बयालीस मूल बिंदु से बिंदु इतना की दूरी क्या होगा, इसमें कोई सोचने वाला, जब दूरी मूल बिंदु से कह दिया ना तो दोनों पे स्क्वायर चलेगा, जब माइनस ए और प्लस माइनस बी पर स्क्वायर चलेगा तो दो बार गुना होगा, इस पर रूट दो बार गुना होता है ए स्क्वायर, तो दो बार गुना होता है प्लस हो जाएगा, तो A square plus B square तो इस पर रूट, तो इसका इसमें यही होगा। अब क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखते हैं, आखिर इतना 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 का परिसर होगा, परिसर बराबर होता है उच्च सीमा और घटे निम्न सीमा, उच्च सीमा नहीं लिख रहा है इसके लिए सॉरी, उच्च सीमा और घटे निम्न सीमा ऐसे करके दीजिएगा, उच्च सीमा घटे निम्न सीमा बटे टू, तो इसमें ताकि सबसे नंबर कौन है, सबसे नंबर तो जैसे लग रहा है कि बासठ है, और सबसे नहीं सॉरी इक्यासी सबसे नंबर है, इक्यासी देखिए इक्यासी नंबर है, इसमें से बारह को घटा दीजिए, जितना घटेगा आ, घटाने के बाद उसमें दूसरे भागा दे दीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है डी उनहत्तर, सॉरी उनहत्तर। आते हैं अगला क्वेश्चन पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चौवालीस करें, यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल इतना है तो इसकी परिधि क्या होगा। तो हम क्या बोले थे, पहले तो त्रिज्या निकालना पड़ेगा, जो दिया है उसका सूत्र, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर स्क्वायर दे दिए। अब जो है इसको पहले तो क्षेत्रफल निकाल, वृत्त का यही होता है। अब पाई को इस साइड ले जाइएगा, काटिएगा, काटने के बाद आपको जो है जैसे देखिए एक सौ चौवन हो जाएगा बट्टे बाईस बटा सात हो जाता है, तो तिरछा गुना हो जाएगा इसका, बाईस से भागा दीजिएगा, इतना कर में जो है कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। पहले वृत्त का क्षेत्रफल निकाल का सूत्र दीजिए, इसके बाद जो है आर निकल जाएगा, तो वृत्त का परिधि टू पाई आर पर निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर होगा सी। आप एक बार करके देखिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। दिक्कत होता है तो कमेंट कीजिए, कोई दिक्कत इसमें भी कोई दिक्कत हमें नहीं होगा। आप कमेंट करते तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर बिंदु पैंतालीस, बिंदु इतना इतना का भुज है, तो भुज और कोटि आप जानते हैं, एक्स अक्ष को भुज है, वाई अक्ष को कोटि कहते हैं। तो जो है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी माइनस तेरह, भुज और कोटि, भुज पहले और कोटि बाद में, तो भुज एक्स अक्ष को भुज कहते हैं और वाई अक्ष को कोटि कहते हैं, सॉरी तभी हम गलती कर दी, इसलिए यहाँ पे जो होगा भुज इसका तेरह होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस, किसी त्रिभुज के तीनों शीर्षों के निर्देशांक इतना इतना दिल है, इसका केंद्रक क्या होगा, केंद्र का मान होगा त्रिभुज, तो केंद्र का X one X two X three बट्टे थ्री, तो एक्स वन ये हो गया, एक्स टू ये हो गया और एक्स थ्री ये हो गया। अब तीनों को जोड़ दीजिए, अब बट्टे थ्री दीजिए, तो सात चार ग्यारह, ग्यारह में से जुटेगा नहीं घटेगा, ग्यारह में से घट गया था कितना हो गया नौ, नौ ग्यारह में से दो घटा तो ग्यारह, छः सात चार ग्यारह, ग्यारह में से दो गया तो नौ, आ नौ में तीन से भाग जाए तीन, तो देखिए कि तीन वाला कौन में है, इसी में ना है, यही होगा आंसर होगा। अब देखिए टेन टेन स्क्वायर साठ डिग्री बराबर टेन स्क्वायर, इसमें देखिए कुछ नहीं है, टेन स्क्वायर साठ डिग्री है ना, तो टेन साठ का मान कितना था, रूट तीन होता है, और रूट तीन पे स्क्वायर देंगे तो रूट नौ होगा, रूट नौ के बराबर तीन होगा, तो इसका आंसर होगा तीन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जो है अड़तालीस और उनचास। अड़तालीस में क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है कि साइन स्क्वायर और प्लस कस स्क्वायर, देखिए दोनों बाईस से बाईस है, यदि इसमें बाईस बाईस नहीं रहता, एक नहीं रहता ना, तो इसका जो है दिक्कत नहीं होता, लेकिन दोनों सेम है तो ये भी स्क्वायर बाईस में और ये भी स्क्वायर बाईस में, जब दोनों इस तरह से रहे तो इसका मान जो होता है ना, इसका मान एक होता है, तो इसका राइट आंसर होगा ए, अड़तालीस का राइट आंसर होगा ए, इसका राइट आंसर ए होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में कह रहे हैं संख्या इतना और इतना में, इतना और इतना के रूप में आ, आ, लिखा जा सकता है, तो हाँ एकदम में लिखा जा सकता है। अब देखिए इस, इसको जो है पॉइंट हटाइएगा तो बत्तीस बटा पॉइंट हटाइएगा तो एक, आई पर दो जीरो, अब इसको जो काटिए, अब इसको काटिएगा कितना, चार अट्ठे बत्तीस और पच्चीस के सौ, इसका आंसर होगा ये, ठीक ना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। क्वेश्चन नंबर पचास कर रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विभिन्न का दशमलव प्रसार शांत होगा, शांत होगा जिसका मान, जिसका मान जो है आपको किस में आ जाए, दो और पाँच के रूप में आ जाए, उसी का जो है मान आपको जो है शांत होता है, अन्यथा नहीं होता है। इसमें देखिए सात या इक्कीस तो नहीं होगा। इसमें देखिए सात पंचे पैंतीस, पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर इसका जो है, है इसमें भी जैसे डॉट लग रहा है कि नहीं होना चाहिए, तो नहीं होना चाहिए, ये भी नहीं होगा क्योंकि सात पाँच आएगा चौवन सत्तर होगा, जब तक सात नहीं आएगा तब तक सत्तर पूरे नहीं करेगा, ये भी नहीं होगा। देखिए कोई भी आ, क्यों नहीं आ, मतलब कि जो रहे इसके बट्टे में दो और गुने पाँच यही दोनों के रूप में आएगा तो शांत होगा, नहीं तो अशांत होगा। तो इसमें किसी में देखिए इसमें सात है, यदि दोनों रहता तो इसका काम बन जाता, लेकिन नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए इक्यावन क्वेश्चन करा कि एफ बराबर एफ एक्स इतना इतना है तो शून्य का अल्फा और बीटा हो तो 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 कहता है तो अल्फा और बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, अल्फा और बीटा क्या होगा, इससे अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा अल्फा गुना बीटा या अल्फा प्लस बीटा छोट होगा इससे, तो इसमें जो है आपका क्या होगा, तो यहाँ पर दोनों बराबर ही होता है। एक बार करके देख लीजिए, बराबर होगा, फिक्स है वो। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बावन कर रहा है, क्वेश्चन नंबर बावन कर रहे हैं कि सरल रेखा इतना इतना, सरल रेखा इतना तथा इतना का कटान बिंदु है, तो कटान बिंदु क्या होगा, तो माइनस दो और कितना होगा और, और क्या तीन, तो यही ना होगा, तो ये जहाँ पे लिखा है वही इसका आंसर होगा। अब देखिए तिरपन क्वेश्चन करा है, कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु बिंदु इतना इतना कोटि का मान होगा। अब कोटि और भुज, तो कोटि का मान, कोटि अभी ये बोले, अभी ये बोले कि कोटि, तो कोटि भुज कहते हैं एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष ये वाई अक्ष, तो वाई को कोटि कहते हैं, भुज एक्स को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा ए, इसका राइट आंसर जो होगा ए, यही भुज होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो है चौवन। आपके लिए ना साठ क्वेश्चन लेकर आए हैं, अच्छा से देखिए, कोई इसमें यदि आप इसे देख लेते हैं तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपको छूटने वाला नहीं है, ऑब्जेक्टिव टाइप का कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चौवन कर रहे हैं कि इतना जो है कॉस एक थीटा बराबर इतना है तो सेक थीटा का मान कितना होगा। तब देखिए सबसे पहले इसे जो है साइन में लाते हैं। अब साइन में लाइएगा तो हो जाएगा आपका, नहीं लाइएगा साइन में तो एगो काम यहाँ पर है, दोनों साइड जो है स्क्वायर भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो है स्क्वायर मतलब कि रूट में है सभी, इसका मतलब होगा रूट में होगा, तो रूट में होगा तो इसमें जो है इसके नीचे में कॉस बराबर क्या होता है, लंब और साइन का लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण होता है, तो इसका कर्ण बटा लंब होगा, तो कर्ण हो गया आपका कितना, कर्ण हो गया आपका, और जो है कर्ण हो गया आपका दस रूट दस, और लंब हो गया आपका कितना वन। अब क्या आधार निकालना है तो आधार बराबर इस, इस सूत्र पर दिया तो कर्ण स्क्वायर माइनस तो नौ पे स्क्वायर हो, नौ हो जाएगा, दस हो गया तो इसमें से घटेगा नौ, नौ का हो गया तीन, इस तरह से इसका सूत्र लग जाएगा। और जब इसका सूत्र लग जाए तो इसका राइट आंसर निकल के आएगा question option number sorry option number B ये निकल के आएगा, इसी तरफ जाएगा, लंब बटा कर्ण पे ही जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन। दी गई आकृति बी ओ सी एक वृत्त का व्यास है तथा ए बी बराबर बी सी तो ए बी बराबर ए बी बराबर बी सी तो ए बी सी होगा, तो इसका राइट आंसर होगा पैंतालीस। अब बोलिएगा सर जी पैंतालीस कैसे होगा? देखिए जब कोई भी त्रिभुज जब परिधि पर जो है कोण बनाता है तो वो नब्बे डिग्री का होता है, सभी कितना हो जाएगा नब्बे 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 एक सौ अस्सी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक सौ अस्सी तो निकालना है नहीं, है नहीं ना, तो अब आप करिएगा क्या, तो आप जो यहाँ पे करिएगा, अब यहाँ देखिए परिधि पर कोण कितना होता है नब्बे, तो ये हो गया आपका नब्बे, ये जो नब्बे हो गया तो ये मान लेते हैं यक्स और ये मान लेते हैं एक्स। अब यक्स मान लेते तो तीनों भुजा के योग कितना डिग्री होता है तो एक सौ अस्सी, तो एक्स प्लस एक्स प्लस नब्बे बराबर कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। और जब एक सौ अस्सी होगा तो नब्बे घट जाएगा तो हो गया नब्बे, इधर हो गया दो एक्स, अब एक्स बराबर हो गया कितना पैंतालीस, तो एगो हो गया पैंतालीस, एगो पैंतालीस, इसका राइट आंसर होगा बी। देखे कैसे हुए। अब आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको छप्पन और कह रहे हैं छप्पन करे, बहुत मस्त क्वेश्चन है यार, इसको देख लीजिए तो बहुत अच्छा होगा। दी गई आकृति इतना में ये मांगे हैं कौन सा चीज़, तो कहा है कि कौन सी ए सी बी, ये कोण कितना होगा, एक बात बताइए, एकांतर कोण, इसको इधर बढ़ाएंगे इसको इधर बढ़ाएंगे, जब काटेंगे तो क्या हो गया एकांतर कोण हो गया कि नहीं हो गया, इस तरह से होगा। जब ये एकांतर कोण आपस में क्या होता है बराबर, तो ये कोण हो जाएगा आपका कितना सत्तर डिग्री। अब दो कोणों का योग आप जानते हैं, तीनों कोण का त्रिभुज के तीनों कोण का एक सौ अस्सी डिग्री। अब सत्तर और पचपन जोड़िए तो सत्तर पचपन हो गया आपका एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में कितना जोड़ेंगे कि हमारा जो हो जाएगा कितना एक सौ अस्सी, तो इसका राइट आंसर होगा पचपन, पचपन जोड़िए एक सौ अस्सी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आते हैं संतावन क्वेश्चन। यदि समांतर श्रेणी का <clears throat> कहता है समांतर श्रेणी का सामान्य पद इतना इतना हो तो इसका प्रथम पद क्या होगा। सामान्य पद समांतर, यदि समांतर श्रेणी का सामान्य पद इतना इतना है तो इसका प्रथम पद क्या होगा? तो प्रथम हम इसमें देखिए, इसमें कुछ नहीं होगा, इसमें एन का मान एक रखेंगे रखेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच एकान पाँच, पाँच में से सात गया तो माइनस दो, इसका राइट आंसर होगा माइनस दो, दो रखेंगे तो पंद्रह दस तो हो जाएगा क्या तीन। इस तरह से वो एन का मान बढ़ाते जाइएगा तो इसका मान निकलते जाएगा, प्रथम पद होगा माइनस दो, एक रखेंगे एन का मान तब। क्वेश्चन आते हैं अट्ठाईस अंठावन, समांतर श्रेणी इतना इतना का चौदहवां पद क्या होगा? चौदहवां पद देखो, जब जिसमें वहाँ पद दिया रहे तो समझ जाइएगा कि आप जो है टी एन दिया है, और कौन सा पद दिया रहे, सॉरी कौन सा पद कहेगा तो टी एन दिया है, और वहाँ कह देगा तो समझ जाइए कि एन दिया है और कौन सा पद मांग रहे हैं, चौदहवां पद क्या होगा, चौदहवां पद है तो इसका मतलब है इसमें टी एन मांग रहे हैं, टी एन मांग रहे हैं आपसे, तो आप टी एन का सूत्र इसका एन बराबर दे दिया है तो ये टी एन बराबर सूत्र लगाइए, एन का मान ये रखिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अब इसका जो है आंसर जो होगा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, कोई दिक्कत नहीं, इसको निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ, और कहता है कि अंत भला तो हो भला। क्वेश्चन उनसठ देखते हैं, यदि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर तीन एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस तीन का एक, एक मूल इतना है तो दूसरा मूल कितना होगा? तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप जैसे कि जानते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है minus B by A, alpha plus beta बराबर होता है minus B by A, minus B by A. अब बी का मान आप कहाँ से लाइएगा, बी है माइनस दस और बी ए कहाँ कितना तीन। अब अल्फा का मान रख दीजिए, मान के चलिए अल्फा दिला है एक बटा दो, अब बीटा का मान अपने निकल जाएगा, सूत्र पर निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसका राइट आंसर होगा डी। एक बार करके देख लीजिए। जब आपको साठ देखिए, जब आपको इस तरह से दिया रहे तो समझ जाइए कुछ नहीं होगा, ये अपर में ही होगा। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा से देखिए, बहुत अच्छा रिजल्ट लाइए, आपका रिजल्ट का हमें भी इंतजार रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाते रहेंगे, सिर्फ आपका साथ चाहिए। तो चलते हैं, मिलते हैं अगला वीडियो में।